नमस्कार दोस्तों, YouTube चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में इंडस्ट्री में यूज होने वाले लुब्रिकेशन ऑयल और हाइड्रोलिक ऑयल के बारे में डिस्कस करेंगे। लुब्रिकेशन और हाइड्रोलिक ऑयल में कौन से नंबर का ऑयल सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है और किस एप्लीकेशन के लिए कौन सा ऑयल यूज किया जाता है और इनके जो नंबर होते हैं वो ऑयल के बारे में क्या इंडिकेट करते हैं, वो भी आज हम इस वीडियो में क्लियर करेंगे। तो वीडियो का टॉपिक अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। 500 लाइक का टारगेट है इस वीडियो का। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, industrial gear oil जो होते हैं वो अलग अलग विस्कोसिटी में आते हैं और विस्कोसिटी के हिसाब से इनको अलग अलग नंबर दिए जाते हैं। जैसे जैसे gear oil का जो नंबर है वो बढ़ता है, वैसे वैसे उसकी जो विस्कोसिटी है वो भी बढ़ती है। जैसे कि 68 नंबर ऑयल, इसके बाद आता है 100 नंबर ऑयल। तो जो 100 नंबर ऑयल है उसकी विस्कोसिटी 68 नंबर से ज़्यादा होती है। यानी जैसे जैसे विस्कोसिटी बढ़ती है ऑयल का जो गाढ़ापन है वो भी बढ़ता है। इसके बाद 150 नंबर ऑयल, 220, 320 और इसके बाद आता है 460 नंबर ऑयल। तो ये जो ऑयल का नंबर है ये ऑयल की विस्कोसिटी यानी उसके गाढ़ेपन को दर्शाता है। तो सबसे ज्यादा जो ऑयल यूज किया जाता है इंडस्ट्री में वो है ग्रेड 320 नंबर ऑयल। ये एक extreme pressure industrial gear oil है और इसका यूज स्मॉल और मीडियम साइज के gearboxes में किया जाता है, जैसे कि worm wheel type gear box, planetary type gear box जो गियर्ड मोटर के साथ में आते हैं, और जो स्मॉल हेलिकल gearboxes होते हैं उनमें भी 320 नंबर ऑयल का यूज किया जाता है। और इसके बाद जो ऑयल आता है वो है oil grade 460 नंबर, और इस ऑयल का use multi stage helical gear box में किया जाता है। जो हैवी gearboxes होते हैं मल्टी स्टेज, वहां पे जो 460 नंबर ऑयल का यूज किया जाता है। और ये जो ऑयल होता है ये भी extreme pressure industrial gear oil है और इसका यूज उन gearboxes में किया जाता है जो कम टेम्परेचर में वर्क करते हैं। और इसकी जो विस्कोसिटी होती है वो 320 नंबर ऑयल से ज्यादा होती है। गियर बॉक्स की जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी होती है वो गियर बॉक्स की नेम प्लेट पे उसका जो ऑयल रिकमेंडेड ग्रेड होता है वो मेंशन करती हैं, तो उसके हिसाब से ही उसमें ऑयल डालना चाहिए। और दोस्तों जो पंप्स में ऑयल यूज किया जाता है वो किया जाता है 100 नंबर। और जो सबसे हाइड्रोलिक कॉमन जो ऑयल यूज किया जाता है, जो हाइड्रोलिक पैक में यूज किया जाता है, जैसे फिल्टर प्रेस के जो हाइड्रोलिक पैक होते हैं और हाइड्रोलिक जो सिलेंडर होते हैं, किसी भी हाइड्रोलिक एप्लीकेशन के लिए जो सबसे कॉमन ऑयल यूज किया जाता है वो है ऑयल 68 नंबर। और इसके अलावा जो 32 नंबर hydraulicoil होता है उसका यूज ट्रिप्लेक्स पंप में किया जाता है। जो बड़े ट्रिप्लेक्स पंप होते हैं उसमें जो है hydraulicoil के द्वारा फ्लूइड को पंप किया जाता है, तो वहां पे 32 नंबर ऑयल का यूज किया जाता है। और जो फ्लूइड कपलिंग होती है उसमें भी hydraulicoil 68 नंबर और 46 नंबर का यूज किया जाता है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आज की वीडियो में आपको कुछ ना कुछ सीखने को जरूर मिला होगा। तो वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thanks for watching.